हेलो फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक है सरकार द्वारा कीमत नियंत्रण, उच्चतम कीमत एवं न्यूनतम कीमत। Price control by the government, ceiling price and floor price. तो शुरू करते हैं सरकार द्वारा कीमत नियंत्रण के साथ। समस्त समाज के हित को ध्यान में रखते हुए सरकार विशेष वस्तुओं की कीमत को संतुलन कीमत के स्तर से नीचे या ऊपर निर्धारित करती है। जैसे विशेष वस्तुएँ, अनिवार्य वस्तुओं की कीमतों के उच्चतम स्तर पर उच्चतम कीमत और कुछ वस्तुओं जैसे कृषि पदार्थों की कीमत के न्यूनतम स्तर को न्यूनतम कीमत कहते हैं। तो पहला है उच्चतम कीमत। उच्चतम कीमत से अभिप्राय उस कीमत से है जो उत्पादक अपनी वस्तु के लिए प्राप्त कर सकते हैं। इसे उस स्थिति में लागू किया जाता है जब जीवन के लिए नितांत आवश्यक वस्तुएँ जैसे चीनी, दवाइयाँ आदि की बाजार में बहुत दुर्लभता पाई जाती है। क्या कारण? इन वस्तुओं की संतुलन कीमत के बहुत अधिक बढ़ जाने की संभावना होती है तथा ये वस्तुएँ अधिकांश जनसंख्या की पहुँच से बाहर होती हैं। अब आता है उच्चतम कीमत का प्रभाव। यदि उच्चतम कीमत संतुलन कीमत के बराबर या अधिक निर्धारित हो जाती है तो इसका अर्थव्यवस्था पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसके विपरीत यदि उच्चतम कीमत संतुलन कीमत से नीचे निर्धारित की जाएगी तो मांग आधिक्य की स्थिति होगी, अर्थात मांग पूर्ति से अधिक होगी, जिसे निम्न रेखा चित्र के द्वारा स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर एक रेखा चित्र दिया है। इस रेखा चित्र में ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मात्रा और ओ वाई अक्ष पर वस्तु कीमत को लिया गया है। संतुलन कीमत ओ पी और संतुलन मात्रा ओ एल है, यानी ओ एल पी क्यू के बराबर है। उच्चतम कीमत ओ पी वन है। इस कीमत के कारण पूर्ति घटकर पी वन ए और मांग बढ़कर पी वन बी हो जाएगी। अतः मांग में पूर्ति से अधिक वृद्धि होगी। मांग की अधिकता के कारण चोर बाजारी शुरू हो जाएगी, जिसे रोकने के लिए सरकार राशनिंग लागू करती है। दूसरा आता है न्यूनतम कीमत। न्यूनतम कीमत से अभिप्राय उस कीमत से है जो उत्पादकों को उनके उत्पाद के लिए दी जाती है। किसानों को न्यूनतम आय सुनिश्चित करने के लिए प्राय उन्हें यह कीमत दी जाती है। अब न्यूनतम कीमत का क्या प्रभाव पड़ता है? यदि न्यूनतम कीमत प्रचलित कीमत के बराबर या कम निर्धारित होती है तो उसका बाजार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। परंतु यदि न्यूनतम कीमत संतुलन कीमत से अधिक निर्धारित हो जाती है तो उसके कारण पूर्ति आधिक्य की स्थिति उत्पन्न होगी, अर्थात पूर्ति मांग से अधिक हो जाएगी। इसको हम निम्न रेखा चित्र से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर रेखा चित्र दिया है जिसमें ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मात्रा और ओ वाई अक्ष पर वस्तु को कीमत को लिया गया है।
संतुलन कीमत ओपी और संतुलन मात्रा ओएल है। ओएल मात्रा ओ क्यू के बराबर है। यदि न्यूनतम कीमत ओ पी टू निर्धारित हो जाती है तो यह संतुलन कीमत से अधिक निर्धारित होती है। इसके कारण पूर्ति में पी टू बी वृद्धि और मांग में पी टू ए कमी होती है। इसके कारण पूर्ति में पी टू बी वृद्धि और मांग में पी टू ए कमी होती है, जिसके कारण पूर्ति आधिक्य की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। अधिक पूर्ति होने पर कीमतों में भारी गिरावट होगी और न्यूनतम कीमत निर्धारण का उद्देश्य पूरा नहीं होगा। इस स्थिति को नियंत्रण करने के लिए समर्थन कीमत को न्यूनतम कीमत के पूरक रूप के रूप में लागू किया जाता है। समर्थन कीमत वह कीमत होती है जिस पर सरकार किसानों के आधिक्य उत्पादन को स्वयं खरीदने के लिए वचनबद्ध होती है। धन्यवाद।